नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीएस, आप देख रहे हैं Guruji for any Indian exam YouTube channel, जहां पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए आज हम पढ़ेंगे सामाजिक अध्ययन के मूलभूत सिद्धांत। तो सामाजिक अध्ययन है, इसके अंदर जो हम सिद्धांत पढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि सामाजिक अध्ययन है अपनी विषय वस्तु एवं क्रियाओं को, सामाजिक अध्ययन अपनी विषय वस्तु एवं क्रियाओं को संगठित करने के लिए सामाजिक विज्ञान से विभिन्न मूलभूत सिद्धांतों को ग्रहण करता है। यहाँ पे आपको समझना है कि सामाजिक अध्ययन खुद सामाजिक विज्ञान से उसके ही सिद्धांतों को ग्रहण करता है। सामाजिक अध्ययन किस लिए? अपनी विषय वस्तु और क्रियाओं को संगठित करने के लिए। समझ गए? तो अब आपको यहाँ पे ये जो विज्ञान और यहाँ पे अध्ययन नाम आया, तो हम इन दोनों का अंतर है वो देख लेते हैं ना। तो सामाजिक अध्ययन और सामाजिक विज्ञान में क्या अंतर है वो देख लेते हैं। तो देखिए पहला अंतर यह है कि इस जो सामाजिक विज्ञान है इसकी विषय वस्तु का बौद्धिक स्तर है वो उच्च होता है, और जो सामाजिक अध्ययन है इसके बौद्धिक स्तर का जो सामान्य सामाजिक विज्ञान है इसकी अपेक्षा निम्न होता है। ज्ञान का स्तर है वो सामाजिक विज्ञान में ज्यादा होता है और सामाजिक अध्ययन में कम होता है। दूसरी बात, सामाजिक विज्ञान वयस्कों के लिए है, सामाजिक अध्ययन वयस्कों के लिए, और यह है जो सामाजिक अध्ययन है जो विद्यालय के बालकों के लिए है। समझ गए? ये छोटे छोटे बालक होते हैं ना, आठ दस तक पढ़ने वाले, उनके लिए सामाजिक अध्ययन होता है। और सामाजिक विज्ञान है जो वयस्कों के लिए है। सामाजिक विज्ञान है उसका क्षेत्र है जो विस्तृत होता है, ऐसा नहीं है संकुचित। संकुचित तो होता है सामाजिक अध्ययन का, इसका संकुचित होता है, इसका तो सामाजिक विज्ञान का जो क्षेत्र होता है वो विस्तृत होता है, फैला हुआ होता है। ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी बात में ये अपना कार्य पूरा कर देगा, नहीं, ये पूरा विस्तृत रूप में समझाता है हर चीज को। और जो सामाजिक अध्ययन है इसका जो क्षेत्र होता है वो संकुचित होता है, किसकी अपेक्षा? विज्ञान की अपेक्षा। और देखिए एक चीज है, सामाजिक विज्ञान है वो सैद्धांतिक अधिक है, इसके अंदर सिद्धांत बहुत हैं। और ये जो सामाजिक विज्ञान के अंदर सिद्धांत है और सामाजिक अध्ययन के अंदर ये एक व्यवहारिक है। आपको पता है अभी मैंने ऊपर एक लाइन बताई थी कि सामाजिक अध्ययन है वो खुद सामाजिक विज्ञान से सिद्धांत ग्रहण करता है, उसके सिद्धांत है ये ग्रहण करता है अध्ययन खुद। तो आराम से आप देख सकते हो कि कि भाई सामाजिक विज्ञान है वो सैद्धांतिक अधिक है और ये सामाजिक अध्ययन है वो क्या है, व्यवहारिक है। अब यहाँ पे देखिए एक question है, कहीं आया हुआ है, पता नहीं CTET RTET या फिर कौन से TET में आया पता नहीं मुझे, लेकिन एक question आया था कि भाई सामाजिक विज्ञान की विशेषताएं क्या है, सामाजिक विज्ञान की विशेषता निम्न में से कौन सी है, ये question आया था। तो देखिए आपको ये मैंने विशेषताएं बता दी, तो ये question कभी गलत मत करना। और अध्ययन की विशेषताएं पूछे तो ये है, और अंतर पूछ ले तो ये है ही भाई, जो इसकी विशेषता इसकी उल्टा कर दोगे तो ये हो जाएगी अध्ययन की, है ना, और इसमें कुछ नहीं। अब देखिए अब हम पढ़ते हैं सिद्धांत। क्या पढ़ेंगे? सिद्धांत पढ़ेंगे। तो देखिए सिद्धांत में हम पढ़ते हैं तो पहला सिद्धांत क्या कहता है कि सामाजिक अध्ययन की शिक्षण पद्धति प्रयोगवादी दार्शनिक दार्शनिकता पर आधारित है, जो मानवता या विशेष समाज की वर्तमान आवश्यकताओं को पूरा करती है तथा बालकों को अपने देश, विश्व तथा भावी जीवन में सुंदर जीवन व्यतीत करने के लिए सहायता प्रदान करती है। तो वापस फिर से पढ़ रहा हूं, देख लीजिए, सुन लीजिए। सामाजिक अध्ययन की शिक्षण पद्धति प्रयोगवादी दार्शनिकता पर आधारित होती है, जो मानवता या विशेष समाज की वर्तमान आवश्यकताओं को पूरा करती है तथा बालकों को अपने देश, विश्व तथा भावी जीवन में सुंदर जीवन व्यतीत करने के लिए सहायता प्रदान करता है सामाजिक अध्ययन शिक्षण। दूसरा है जो सिद्धांत ये कहता है कि सामाजिक अध्ययन मानव तथा उसके सामाजिक जीवन का केंद्र माना जाता है और इसमें स्थानीय, प्रादेशिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय आदि सभी प्रकार की बातें सम्मिलित है। देखिए मैं फिर से पढ़ रहा हूं कि सामाजिक अध्ययन मानव तथा उसके सामाजिक जीवन का केंद्र माना जाता है। मानव तथा उसके सामाजिक जीवन का केंद्र माना जाता है सामाजिक अध्ययन, और इसमें स्थानीय, प्रादेशिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय आदि सभी प्रकार की बातें सम्मिलित की जाती है। दूसरा सिद्धांत कंप्लीट। सामाजिक अध्ययन मनुष्य के पिछले इतिहास की अपेक्षा उसे आधुनिक जीवन तथा समस्याओं पर बल देती है। क्या करती है? देखिए एक बात बताऊं कि इतिहास स्वयं की पुनरावृत्ति नहीं करता, ये बात ध्यान रखना। ऐसा नहीं है कि इतिहास वो पिछली घटनाएं आपको बता दी, अपनी खुद की पुनरावृत्ति करता है। अरे ऐसा नहीं करता इतिहास। इतिहास क्या करता है? वो करता है कि जो घटनाएं वर्तमान की घटनाओं को प्रभावित करती है, जो उसके समय में घटना घटित हुई थी ना, वो जो अभी हमारे समय में घटना घटित होगी ना, उसको प्रभावित करती है, है ना। ऐसा नहीं है कि भाई इस पीछे की जो जो भी कुछ कहानी है वो आपको सुना दी, बस वहीं तक खत्म है, ऐसा नहीं है ना। वो जो पिछ, पिछले इतिहास के अंदर जो घटनाएं घटित हुई थी ना, उन वो जो घटनाएं है ना, अभी जो अपने समय की जो घटनाएं हैं उनको प्रभावित करती है। ये तीसरा सिद्धांत था। चौथा सिद्धांत है सामाजिक अध्ययन एक अंतः अनुशासित कोर्स है, इंटर डिसिप्लिनरी कोर्स है ये, और इसकी सामग्री मानव अनुभवों वे ज्ञान की अनेक अन्य शाखाओं से चुन कर ली जाती है। इसकी सामग्री कॉलेज के विशिष्ट अध्ययन से पूर्व स्कूल स्तर की सामान्य शिक्षा के लिए उपयोगी है तथा बालक उसे पर्याप्त रुचि व सरलता से पढ़ सके। सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जो अब देखिए कुछ question है जो मैंने लिए हैं। तो दोस्तों ये थे सिद्धांत। और देखिए अभी मैं ये question बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको बताऊं कि सिद्धांत का मतलब होता है कि जैसे कि देखिए आप भी अपने समाज के अंदर सिद्धांतों के पालन करते हो ना, जैसे कि शादी करता है कोई तो उसके अंदर किसी की शादी होती है तो उसके फिक्स रहता है कि हाँ भाई सात फेरे लेने हैं और वो सब कुछ जो भी क्रियाएं होती है वो सब की जाती है, पता आपको। तो उसी प्रकार आप उस सिद्धांत को पालन करते हो, उसी प्रकार इस सामाजिक अध्ययन भी कुछ सिद्धांतों का पालन करता है, वो हमने पढ़ लिए।
अब देखिए कुछ question है वो देख लेते हैं हम कि सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, इतिहास, अर्थशास्त्र, भूगोल या उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। सामाजिक अध्ययन का अध्ययन करते हैं एकीकृत रूप में, एकीकृत रूप में सामाजिक अध्ययन का प्रमुख केंद्र बिंदु है इसमें, तो यह है मानवीय संबंध। याद रखना मानवीय संबंध। सामाजिक अध्ययन विषय को अलग विषय के रूप में अध्ययन करवाने की सिफारिश कितनी मुदालियर आयोग ने, मैंने बहुत अच्छी तरीके से पहले पार्ट में ही यह चीज बता दी थी। सामाजिक अध्ययन का केंद्र बिंदु है तो वो है मानव। तो दोस्तों ये था अपना जो अभी मैं सिलेबस की ओर लेकर चलता हूँ। दोस्तों मुझे पता है मैं धीरे चल रहा हूँ, लेकिन अब मैं रोज का एक वीडियो तो कम से कम शिक्षाशास्त्रीय मुद्दे का अपलोड कर ही दूंगा, ठीक है। तो देखिए अभी ये कर दिया और आज शाम तक लगभग आज कोशिश करूंगा मैं पूरी ये जो ये टॉपिक है ना इसको मैं अपलोड कर दूंगा शाम तक, ठीक है। और ये हमने कर लिया और बाद में क्रियाकलाप और विमर्श ये कर लेंगे और बाद में धीरे धीरे ये दोनों इकाई में अब रेगुलर मैं एक वीडियो तो अपलोड कर ही दूंगा, और तो मैं ज़्यादा तो नहीं करूंगा लेकिन एक तो मैं ज़रूर कर दूंगा। Thank you दोस्तों, ये आपने वीडियो पूरा देखा इसलिए। और हाँ, आप नए चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो वहाँ पर जुड़ जुड़ जाएँ, क्योंकि देखिए वहाँ पे एसएसटी के दो मैंने लाइव टेस्ट ले लिए, हिंदी के दो तीन ले लिए और साइकोलॉजी के तीन चार ले लिए हैं, है ना। तो इस प्रकार से आपको ध्यान में नहीं हो तो आप देख लेना, आप वहाँ पे गुरुजी फॉर लाइव एग्जाम हमारा नया चैनल है, Guruji for live exam. Thank you दोस्तों, मिलते हैं हम अगले वीडियो के अंदर।